अब ट्रेनों से नहीं सुनाई देगी कानों का परदा फाडने वाली आवाज भारतिय रेलवे नए साल में चालू करेगा नई तक्नी। अब EMU मेमू जैसी लोकल ट्रेनों से भी अब कानफोरू शोर नहीं सुनाई देगा। ट्रेनों से निकलने वाली ऐसी आवाजे आसपास की आबादी की रात में नींड खराब करती हैं। बलकि रेल्यात्री को भी इसकी आवाज रेल्यात्रा के दोरान असच करती है। जिसके लिए रेल्वे जल्द ही ट्रेनों और स्टेशनों में धनी प्रदूशन और वायू प्रदूशन को कम करने वाली टेकनोलोजी लाने जा रहा है। इन ट्रेनों को head-on generation वाली रेलगाडियों में बदला जाएगा। इसके मुताबिक EMU MEMU Kolkata Metro और वंदे भारत ट्रेनों में IGBT आधारित तीन फेज वाली टेकनोलोजी जल्द ही फिक्स की जाएगी। वंदे भारत एक्स्प्रेस अभी स्वचालित दर्वाजे, वाई-फाई, GPS से जुड़ी यात्री की सूचनाएं और LED सिस्टम से लेस है। जबकि GPS आधारित पैसेंजर अनाउंस्मेंट कम पैसेंजर इनफार्मेशन सिस्टम पैपिस भी EMU और कोलकाता मेट्रो में लगाया जा चुका है। पैसेंजर इनफार्मेशन सिस्टम स्ट्रेन के भीतर आवाज के जरिये आने वाले स्टेशन की जानकारी देता है, साथ ही वीडियो स्क्रीन पर भी ये डिस्प्ले होता रहता है। एर कंदीशन यानी एसी से लेस लोकल ट्रेने पहले ही मुंबई समेत पश्चिम रेलवे और मध्य रेलवे में चलाई जा रही है। CCTV कैमरा और इमर्जनसी टॉक बटन भी लगाया जा रहा है। जबकि फ्लैशर लाइट और CCTV कैमरे सबसे पहले लेडीज कोच में लगाये जाने हैं। कोच की अलाम चेन खीचने के साथ लाइट जलने और तेज आवाज वाला बजर भी स्टार्ट होगा। हाई हास पावर वाले इंजनों के साथ 2811 रेलवे स्टेशन पर इलेक्ट्रानिक इंटरलॉकिंग भी हो चुकी है। कोहरे या तेज स्पीड में ट्रेनों को आमने सामने से टक्राने से रोकने के लिए आटोमेटिक ट्रेन प्रोटेक्शन सिस्टम भी भारतिय रेलवे हर जगा लगा रहा है। अब तक 77 इंजनों में 1455 रेल रूट पर कवच लगाया जा चुका है। रेलवे देश के विभिन्ण रेलवे स्टेशनों के अपग्रेडेशन का कार्य भी कर रहा है। नई दिली रेलवे स्टेशन के अलावा कानपूर सेंट्रल, प्रयागराज, वारानसी जंक्षन को भी अत्याधुनिक टेकनोलोजी से लेस किया जा रहा है। अगर रेलवे से जुड़ी ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को सोशल मीडिया में जरूर शेयर करें आगे आप किस टॉपिक पर वीडियो देखना चाते हैं कमेंट में जरूर बताएं और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए हमारे फेस्बुक पेज को फॉलो और यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें जैहिन